Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान पटवार REET और पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा के लिए राजस्थान इतिहास की क्लासेस शुरू की गई थी, जिसमें अपनी उन्नीस क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों इसमें 20 नंबर की क्लास है और आज अपना इसमें नया टॉपिक स्टार्ट हो रहा है जिसका नाम है अजमेर के चौहान वंश। ठीक है दोस्तों, अपन ने मारवाड़ के, बीकानेर के, ठीक है, गुहिल वंश, ये अपन ने पूरा पढ़ लिया था। तो पिछली क्लास अगर नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि चौहानों का इतिहास क्या है। ठीक है, तो चौहानों के इतिहास में दोस्तों अलग-अलग मत आपको देखने को मिल जाएंगे कि कर्नल जेम्स टोड ने, विलियम कुक ने क्या कहा है चौहानों के बारे में। ठीक है, और भी दोस्तों जैसे चंद्रबरदाई, सूर्यमल मिश्रण, मुणोत नैणसी, इन्होंने क्या कहा है इसके बारे में। तो आज मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। ठीक है, तो देखो चौहानों की उत्पत्ति, तो चौहानों की उत्पत्ति है वो किससे मानी जाती है? तो दोस्तों देखो, अग, सबसे पहला ही सिद्धांत है इसमें अग्निकुंड का सिद्धांत। ठीक है, अग्निकुंड का सिद्धांत में देखो चंद्रबरदाई ने अपनी पुस्तक पृथ्वीराज रासो में यह सिद्धांत दिया था कि चौहानों की जो उत्पत्ति है वो अग्निकुंड से हुई है। ठीक है, आबू पर्वत पर ऋषि वशिष्ठ थे और उनके यज्ञ से दोस्तों ये चार जातियां उन उत्पन्न हुई थी और उन चार जातियों में एक चौहान वंश भी था। ठीक है, ऐसा कहा जाता है। किसने? चंद्रबरदाई ने कहा था दोस्तों ऐसा। और मुणोत नैणसी तथा सूर्यमल मिश्रण ने भी दोस्तों इस सिद्धांत का समर्थन किया था। ठीक है, मुणोत नैणसी और सूर्यमल मिश्रण ने इस सिद्धांत का समर्थन किया था कि हाँ चंद्रबरदाई है वो सही बोल रहा है। ठीक है, तो ये पृथ्वीराज रासो के अंदर ये सब चीज़ें दी हुई है। ठीक है, और वो चार जाति कौन सी थी वो मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, तो देखो इस सिद्धांत के अनुसार ऋषि वशिष्ठ ने आबू यज्ञ के अग्निकुंड से चार जातियां उत्पन्न हुई थी। ठीक है, चार जाति है वो उत्पन्न हुई थी। इसमें कौन कौन सी है वो? तो देखो चौहान, चालुक्य, परमार, प्रतिहार। इनको आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, दो च और दो प। ठीक है, दो च दो प, यानी कि चौहान, चालुक्य, परमार और प्रतिहार। ठीक है, तो ये चार जात जातियां उत्पन्न हुई थी अग्निकुंड से, ऐसा कहा जाता है। उसमें से अपन यहाँ पे चौहान वंश पढ़ रहे हैं। ठीक है, ये चौहान वंश अपन यहाँ पढ़ रहे हैं। अब देखो दूसरा सिद्धांत क्या है, दूसरा देखो बिजोलिया शिलालेख के अनुसार, ठीक है, चौहानों की उत्पत्ति के अपन सिद्धांत पढ़ रहे हैं, तो दूसरा है इसमें बिजोलिया शिलालेख। बिजोलिया शिलालेख के अनुसार देखो 1170 ईस्वी का अभिलेख जो बिजोलिया के पार्श्वनाथ मंदिर में लगा हुआ है, इसकी प्रशस्ति का लेखक गुणभद्र था, ठीक है। तो बिजोलिया जो शिलालेख है वो 1170 ईस्वी का अभिलेख है जो बिजोलिया के पार्श्वनाथ मंदिर में लगा हुआ है, ठीक है। और ये दोस्तों ये जो ये लगा हुआ पार्श्वनाथ बिजोलिया शिलालेख है, ये किसने लगवाया था? तो ये दोस्तों एक गोविंद नाम का एक व्यक्ति था, याद रखना। बिजोलिया शिलालेख है वो किसने लगवाया था? गोविंद नाम का एक व्यक्ति था, उसने लगवाया था दोस्तों पार्श्वनाथ मंदिर में, ठीक है। और ये जो प्रशस्ति है बिजोलिया प्रशस्ति, इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं दोस्तों गुणभद्र। कौन है? गुणभद्र, ठीक है। देखो इस अभिलेख के अनुसार चौहान वत्स गोत्रीय ब्राह्मण हैं। इस अभिलेख के अनुसार चौहान है वो वत्स गोत्रीय ब्राह्मण है। अब देखो आप इसमें कि पहले में क्या बताया था कि चौहान है वो अग्निकुंड से उत्पन्न हुए थे। अब यहाँ पे बिजोलिया शिलालेख के अनुसार मैं बात करूँ तो दोस्तों चौहान है वो वत्स गोत्रीय ब्राह्मण है। अब देखो इसमें इस अभिलेख के अनुसार चौहान राजा वासुदेव ने सांबर झील का निर्माण करवाया था। तो दोस्तों सांबर झील का निर्माण है वो किसने करवाया था? तो वो वासुदेव ने करवाया था। और ये जानकारी है वो अप, अपन को किससे मिलती है? तो वो ये जानकारी दोस्तों अपन को बिजोलिया शिलालेख उसके अनुसार यह जानकारी मिलती है अपने को कि वासुदेव ने सांबर झील का निर्माण करवाया था। इस अभिलेख में राजस्थान के विभिन्न नगरों के प्राचीन नाम मिलते हैं, ठीक है। इस अभिलेख में राजस्थान के विभिन्न नगरों के नाम भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। आगे देखो तीसरा सिद्धांत। तीसरा सिद्धांत में देखो तीसरा किसने दिया है? गौरी शंकर हीराचंद ओझा ने। गौरी शंकर हीराचंद ओझा ने तीसरा सिद्धांत दिया है। ये दोस्तों राजस्थान के कवि हैं। वह पृथ्वीराज विजय के लेखक जयानक ने चौहानों को सूर्यवंशी बताया है। अब देखो पहले बताया अग्निकुंड, उसके बाद में बताया कि ब्राह्मण है, अब बता रहे हैं कि ये सूर्यवंशी हैं। किस किस ने कहा है सूर्यवंशी? तो गौरी शंकर हीराचंद ओझा और पृथ्वीराज विजय के लेखक जयानक, ठीक है। इन दोनों ने दोस्तों ये कहा है कि चौहान है वो सूर्यवंशी है, ठीक है। तो ये अलग-अलग मत हैं, ये आपको इसमें याद रखने पड़ेंगे दोस्तों, ठीक है। अब आगे देखो हांसी शिलालेख हरियाणा चौहानों को चंद्रवंशी बताता है। तो देखो हांसी शिलालेख है हरियाणा में है और चौहानों को ये चंद्रवंशी चंद्रवंशी बताता है, ठीक है। अब देखो सूर्यवंशी बता दिया, चंद्रवंशी बता दिया और अग्निकुंड से बता दिया, ब्राह्मण बता दिया चौहानों को। अब आगे देखो इससे भी तगड़ी चीज़ है कि कर्नल जेम्स टोड के अनुसार चौहानों चौहान एक विदेशी जाति है, ठीक है। कर्नल जेम्स टोड के अनुसार चौहान एक विदेशी जाति है। कर्नल जेम्स टोड और William Cook, William William Cook, ठीक है, कर्नल जेम्स टोड और विलियम कुक के अनुसार दोस्तों चौहान है वो विदेशी जाति है, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखो आपको ये पांच मत हैं, ये आपको याद रखने पड़ेंगे, ठीक है। देखो कर्नल जेम्स टोड है वो क्या थे, विदेशी थे, तो उन्होंने क्या कहा कि चौहान है वो विदेशी है, ठीक है। अब देखो हांसी शिलालेख जो हरियाणा में है वो चौहानों को दोस्तों चंद्रवंशी बताता है। और गौरी चंग गौरी शंकर हीराचंद ओझा ये ब्राह्मण है, ठीक है, तो इन्होंने दोस्तों सूर्य इन्होंने सूर्यवंशी बताया है, ठीक है। और मैंने आपको बताया अग्निकुंड का सिद्धांत, इसमें मैंने आपको बताया कि चंद्रबरदाई, सूर्यमल मिश्रण और मुनोत नैणसी, इन्होंने दोस्तों अग्निकुंड का सिद्धांत दिया था, ठीक है। और एक और था वो था दोस्तों बिजोलिया शिलालेख, इसमें चौहानों को वत्स गोत्रीय ब्राह्मण बताया गया है, ठीक है। अब देखो उत्पत्ति स्थल, अब देखो चौहानों की जो उत्पत्ति स्थल है वो कौन सा है, तो देखो सपादलक्ष, सपादलक्ष कौन सा क्षेत्र कहलाता है, तो सांबर झील के आसपास का क्षेत्र है वो सपादलक्ष कहलाता है, ठीक है। सांबर झील के आसपास का जो क्षेत्र है वो सपादलक्ष कहलाता है। और सपादलक्ष का मतलब होता है सवा लाख, ठीक है। सपादलक्ष का मतलब होता है सवा लाख, ठीक है। देखो राजधानी इसकी क्या है, आई छतरपुर नागौर में, ठीक है। राजधानी क्या है इसकी सपादलक्ष की, तो दोस्तों इसकी राजधानी थी आई छतरपुर नागौर में, ठीक है। आगे देखो इसमें सबसे पहला राजा बनता है दोस्तों इसमें कौन सा, चौहानों का संस्थापक कौन है, वासुदेव, ठीक है, सबसे पहला राजा बनता है। तो दोस्तों इसमें मैं आपको बता देता हूँ कि जांगल प्रदेश आपको नाम सुनने को मिला होगा। तो दोस्तों जांगल प्रदेश के अंदर जो तीन क्षेत्र आते थे, कौन कौन से, जोधपुर, कोई पूछ ले कि जांगल प्रदेश में कौन कौन से क्षेत्र आते थे, जोधपुर, बीकानेर और नागौर, ठीक है। और ये नागौर में ही दोस्तों अहिछत्रपुर है, ठीक है। तो ये जांगल प्रदेश थी, जांगल प्रदेश था, इसकी राजधानी थी कौन सी, अहिछत्रपुर, जो वर्तमान नागौर है, ठीक है। अब दोस्तों इसमें देखते हैं अपन सबसे पहले क्या कि देखो चौहानों की कुलदेवी, तो दोस्तों चौहानों की कुलदेवी है कौन सी? आशापुरा माता। याद रखना दोस्तों इस चीज़ को, मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ कि कुलदेवी और आराध्य देवी अलग-अलग होती है, ठीक है। आशापुरा माता, ठीक है। अब देखो दोस्तों सबसे पहला शासक बनता है इसमें कौन? तो वासुदेव, ठीक है। तो देखो वासुदेव चौहान ने पाँच सौ इक्यावन ईस्वी में, पाँच सौ इक्यावन ईस्वी में दोस्तों चौहान राज्य की स्थापना की थी, ठीक है। और वासुदेव चौहान को ही चौहानों का आदि पुरुष, मूल पुरुष, संस्थापक, ठीक है, कहा जाता है। तो चौहानों का संस्थापक, मूल पुरुष, आदि पुरुष कौन है? तो वासुदेव चौहान है, ठीक है। देखो बिजोलिया शिलालेख के अनुसार वासुदेव चौहान ने सांबर झील का निर्माण करवाया था, ठीक है। अब आगे देखो, इसके बाद में शासक बनता है वो है दोस्तों गुहक प्रथम, ठीक है। तो गुहक प्रथम में देखो क्या है कि पहला स्वतंत्र चौहान राज्य की स्थापना की थी। अब देखो स्वतंत्र चौहान मतलब, तो देखो चौहान प्रारंभ में प्रतिहारों के सामंत थे, ठीक है। किसके? प्रतिहारों, प्रतिहारों के दोस्तों प्रारंभ में चौहान है वो सामंत थे। गुहक ने प्रतिहार शासक नागभट सेकंड की अधीनता मानने से मानने से इनकार कर दिया था, ठीक है। किसने? गुहक ने। अब दोस्तों इस प्रकार गुहक ने एक पूर्ण स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी, ठीक है। तो देखो इससे पहले चौहान प्रतिहारों के सामंत थे और दोस्तों फिर गुहक शासक बनता है। तो गुहक ने क्या करता है कि जब प्रतिहार उस समय शासक होता है नागभट सेकंड, तो नागभट सेकंड की अधीनता स्वीकार करने से मना कर देता है और एक पूर्ण स्वतंत्र राज्य की स्थापना करता है। कौन? गुहक प्रथम। अब देखो गुहक प्रथम ने हर्षनाथ का मंदिर बनवाया। किसका? आप सभी को पता है, हर्षनाथ का मंदिर बनवाया था किसने? गुहक प्रथम ने, ठीक है। और ये कहाँ पर है? तो ये दोस्तों सीकर जिले के रेवासा गांव में है ये हर्षनाथ मंदिर, ठीक है। तो इसका निर्माण करवाया था गुहक प्रथम ने। देखो हर्षनाथ चौहानों के कुलदेवता माने जाते हैं। हर्षनाथ है वो चौहानों के कुलदेवता भी माने जाते हैं। अब समझ में आ गया? कोई पे, कोई पूछ ले कि हर्षनाथ का मंदिर किसने बनवाया था, तो दोस्तों गुहक प्रथम ने बनवाया था, ठीक है। वो आपको इसमें याद रखना है। नेक्स्ट तीसरा नंबर का राजा आता है और इसकी रानी है वो बहुत खतरनाक थी। अब देखो इसकी रानी आप सोच नहीं सकते कि ऐसा भी कर सकती है क्या, ठीक है भाई, पत्नी थी चंद्राज की, कुछ भी कर सकती है, आज की पत्नी ऐसे नहीं कर सकती। तो इसमें देखो शासक बनता है तीसरा नंबर का चंद्राज। तो देखो इसकी रानी थी आत्मप्रभा, ठीक है, इसकी रानी का नाम था आत्मप्रभा, जिसको रुद्राणी कहते थे। और रुद्राणी क्यों कहते थे कि क्योंकि दोस्तों शिवजी की भक्त होने के कारण इसको रुद्राणी के नाम से जानते थे, ठीक है। अब देखो क्या काम करती थी ये, यह पुष्कर झील में एक हजार दीपक जलाकर भगवान शिव की पूजा करती थी, ठीक है। दोस्तों रुद्राणी प्रतिदिन पुष्कर झील में एक हजार दीपक जलाकर भगवान शिव की पूजा करती थी। अब आप सोच लो, किसी को आज के समय तो एक दीपक जलाने में जोर आता है, उस समय ये चंद्राज की पत्नी थी जिसका नाम था आत्मप्रभा और उसको रुद्राणी के नाम से जानते थे। वो दोस्तों प्रतिदिन पुष्कर झील में एक हजार दिए जलाकर दोस्तों शिव की आराधना करती थी। अब आप देख लो, क्योंकि यह योगिक क्रिया यानी कि योग में निपुण महिला थी। एक हजार दीपक जलाने में आप खुद सोचो कितना टाइम लगता होगा, रोजाना एक हजार दीपक और उन सबको जलाना, ठीक है। चंद्राज की पत्नी थी, कुछ भी कर सकती है। चौथा नंबर का दोस्तों इसमें शासक बनता है अजयराज, ठीक है। कौन बनता है? अजयराज। लेकिन अजयराज से पहले दोस्तों एक शासक और आता है जिसका नाम है विग्रहराज सेकंड, ठीक है, विग्रहराज सेकंड। इसमें दोस्तों आपको सिर्फ दो ही बातें याद रखनी है कि एक तो इसने चालुक्य शासक मूलराज सेकंड को, मूलराज सेकंड को हराया था, ठीक है। चालुक्य शासक मूलराज सेकंड को हराया था किसने? विग्रहराज सेकंड ने, ठीक है। और गुजरात बड़ोच, ठीक है, गुजरात बड़ोच में अपनी कुलदेवी आशापुरा माता का मंदिर बनवाया था। यानी कि गुजरात में दोस्तों आशापुरा माता का मंदिर है वो किसने बनवाया था? तो विग्रहराज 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 सेकंड ने बनाया था, ठीक है। याद रखना ये दो चीजें। नंबर एक, चालुक्य शासक मूलराज सेकंड को हराया था और गुजरात बड़ोच में अपनी कुलदेवी आशापुरा का आशापुरा माता का मंदिर बनवाया था। कहाँ पर? तो मैं आपको बता देता हूँ, बड़ोच, ये गुजरात में पड़ता है। यहाँ पर दोस्तों आशापुरा माता का मंदिर बनवाया था, ठीक है। अब दोस्तों शासक बनता है कौन, उसके बाद में विग्रहराज सेकंड के बाद में अजयराज। तो अजयराज के बारे में दोस्तों देखो क्या है, 1113 ईस्वी में अजमेर की स्थापना की, यानी कि अजमेर की स्थापना है वो किसने की, तो अजय राज ने की थी। कब की थी, तो 1113 ईस्वी में अजमेर की स्थापना की थी। यहाँ पर किले की भी स्थापना की थी, ठीक है। तो दोस्तों अजमेर का किले का भी निर्माण करवाया था किसने, अजय राज ने, ठीक है। और ये जानकारी हमें किसके अनुसार मिलती है, तो पृथ्वीराज विजय के अनुसार, ठीक है। पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन थे, तो जयानक, ठीक है। पृथ्वीराज विजय पुस्तक के अनुसार अपने को जो अजम अजमेर नगर की स्थापना और इसके किले यानी कि अजमेर के किले का निर्माण की जानकारी अपने को इससे मिलती है, ठीक है। देखो अजय राज ने अपनी रानी जिसका नाम था सोमलेखा, ठीक है। तो दोस्तों अजय राज ने अपनी रानी सोमलेखा के नाम से सिक्के चलाए थे, ठीक है। अपनी रानी सोमलेखा के नाम पर दोस्तों अजय राज ने सिक्के चलाए थे, ठीक है। और ही दोस्तों मैं आपको इसमें बता देता हूँ कि श्री अजय देव से भी नाम से इन्होंने चांदी के सिक्के चलाए थे, ठीक है। श्री अजय देव उन पर लिखा हुआ था, श्री अजय देव, ठीक है। श्री अजय देव और सोमलेखा के नाम से दोस्तों इन्होंने सिक्के चलाए थे, किसने, तो अजय राज ने, ठीक है। तो ये अपना अजय राज है, यही कंप्लीट होता है। आज के अपने पांच राजा है, यानी कि पांच तो ये पांच राजा कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। अपन ने देखो कौन कौन से राजा पढ़े थे, तो सबसे पहले वासुदेव पढ़ा था, फिर उसके बाद में दोस्तों अपने को गुहक पढ़ा था, उसके बाद में चंद्राज, फिर मैंने आपको एक बीच में राजा बताया था विग्रहराज सेकंड, और फिर अजयराज, ठीक है। अपने पांच राजा है वो कंप्लीट हो चुके हैं। कल दोस्तों अपन अर्णोराज, विग्रहराज सेकंड, पृथ्वीराज, ठीक है, ये आगे अपन पढ़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना और पसंद आया तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक भी करना और अपने दोस्तों के पास में दोस्तों शेयर भी करना, ठीक है। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को दबाओगे तो दोस्तों इसके नोटिफिकेशन है वो आपको मोबाइल में शो कर देगा, ठीक है, इसको दबाने से बेल आइकन को। और वीडियो को लाइक और शेयर करोगे तो दोस्तों आपका बहुत बहुत आभार होगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।